नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, यदि स्त्री की कुंडली में मिथुन राशि में यदि शुक्र है तो उनके जो पति देव होंगे उनका संपूर्ण व्यक्तित्व किस प्रकार का होगा, उसी के संदर्भ में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियाँ हैं, इन सभी बारह राशियों में अगर शुक्र है किसी भी स्त्री के कुंडली में तो उन्हें जो वैवाहिक जोड़ीदार मिलने वाला है या फिर उनके जो पतिदेव हैं उनका संपूर्ण जो स्वभाव है, उनका संपूर्ण व्यक्तित्व है वो किस प्रकार का होगा, उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, यदि किसी स्त्री के कुंडली में मिथुन राशि में यदि शुक्र है तो उसके मिलने वाले परिणाम किस प्रकार के हो सकते हैं उनके पतिदेव के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यदि मिथुन राशि में यदि शुक्र है तो उनके जो पति होंगे, वैसे देखे जाए तो बहुत ज़्यादा टॉकेटिव होंगे, मतलब बहुत ज़्यादा बोलने वाले रहते हैं। उनका जो कम्युनिकेशन स्किल होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। किस प्रकार से बोलना है, कैसे बोलना है, यह बात इनमें ज़्यादा देखी जाती है। नॉर्मली हम ये बात देखते हैं कि जो स्त्री वर्ग होता है वो बहुत ज़्यादा बोलने वाला होता है, मतलब बोलने में इनकी रुचि काफ़ी ज़्यादा होती है, उनकी जो भावनाएँ होती है वो भी वो बोलकर प्रदर्शित करते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मामला उल्टा भी हो सकता है कि आपके जो पतिदेव हैं वो ज़्यादा बोलने में इंटरेस्टेड हो सकते हैं और उन्हें हमेशा अपनी जो बात है वो बोलने में से ही वो व्यक्त करते हैं। नॉर्मली पुरुषों में ये बात नहीं देखी जाती, लेकिन यदि किसी स्त्री के कुंडली में मिथुन राशि में शुक्र है तो उनके पति के बारे में ये जो बात है वो देखी जा सकती है। उसी प्रकार बहुत सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, छोटी मोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं और उनके जो मूड स्विंग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं। तो ये बात होती है। उसी प्रकार इन इनके लिए एक बात भी और ज़्यादा ज़रूरी है कि इनकी जो डिसीज़न पावर है वो थोड़ी कम होती है। मतलब किसी भी मसले पर अगर डिसीज़न लेना है, कोई निर्णय लेना है, तो वो निर्णय जल्दी नहीं ले पाते। कोई भी बात करनी है, नहीं करनी है, इसी व्यग्रता में वो फंस जाते हैं और जल्दी से निर्णय नहीं ले पाते। हालाँकि इसके प्रति, इसके पीछे एक और बात है कि इनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो तो थोड़ा कम होता है और उसी के चलते वो निर्णय भी नहीं लेते, ले पाते और थोड़े से सहमे सहमे रहते हैं। यही वजह से यह किसी कोई भी बात उसकी संपूर्ण रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेती और यही वजह होती है कि यह जो व्यक्ति होते हैं वो बिजनेस में ज़्यादा आगे नहीं बढ़ते, लेकिन जो भी जॉब है उसके बारे में यह जो व्यक्ति वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ते हैं। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, बहुत ज़्यादा जैसे कि शुरुआत में मैंने, मैंने कहा कि सॉफ्ट हार्टेड होते हैं और प्रेम बहुत ही ज़्यादा करते हैं। मतलब उनकी जो पत्नी होती है, मतलब स्वयं आप, उनके ऊपर इनका जो प्यार होता है, प्रेम होता है, वो ज़्यादा देखा जाता है। और आप दोनों में किसी भी प्रकार की बड़ी प्रॉब्लम आपको नहीं आते। इनकी हमेशा ये चाह होती है कि आप, आप उनसे हमेशा बोले, छोटी मोटी बात भी है तो अगर आप उनसे बोलते हो तो ये बात उनको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। घूमना फिरना इन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन यहाँ पर भी वो अकेले घूमना फिरना पसंद नहीं करेंगे। वो अपनी जो पत्नी है या फिर उनका जो परिवार है उनके साथ घूमना फिरना पसंद करेंगे। होटलिंग करना, सिनेमा में जाना या फिर जो बाई वगैरह करना, कैसे बोलते हैं, शॉपिंग वगैरह करना, इन्हें बहुत ही ज़्यादा भाता है। तो ये बात इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। करियर के मामले में भी अगर देखा जाए तो यह जो व्यक्ति होते हैं वो नॉर्मली घूमना फिरना जहाँ पर होता है, मार्केटिंग से रिलेटेड जो फील्ड होते हैं, एजुकेशन से रिलेटेड जो फील्ड होते हैं, या फिर जहाँ पर आमने सामने वन टू वन जिसे बोलना कहते हैं, उस प्रकार के जो जॉब होते हैं उसमें, या फिर जिसे हम हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री कहते हैं, उस प्रकार के जो जॉब होते हैं इनमें इस राशि के या फिर यह जो व्यक्ति है वो ज़्यादा देखे जा सकते हैं। अब यहाँ पर दूसरी एक बात ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इस राशि में तीन नक्षत्र होते हैं, मृग, आर्द्रा और पुनर्वसु। तो मृग जो नक्षत्र के अगर आपके कुंडली में मृग नक्षत्र में अगर शुक्र है, मिथुन राशि के मृग नक्षत्र, हालांकि मृग नक्षत्र वृषभ राशि में भी आता है और उसके जो दो चरण हैं वो मिथुन राशि में भी आते हैं। तो मिथुन राशि के मृग नक्षत्र में अगर शुक्र है तो आपके जो आपके जो व्यक्ति होंगे या फिर आपके जो पतिदेव होंगे काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड रहेंगे, काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहेंगे, उनको नॉलेज काफ़ी ज़्यादा रहेगा। मतलब बाकी के जो भी व्यवस्था के बारे में, समाज के बारे में इनकी नॉलेज काफ़ी रहती है, कम्युनिकेशन स्किल इनका काफ़ी ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, हमेशा वह फ़ोन पे रहेंगे या फिर सोशल नेटवर्किंग साइट या फिर सोशल साइट्स पे इनके बहुत ज़्यादा बड़ा सर्कल होता है, इनका बोलना चालना काफ़ी ज़्यादा होता है और वो आप पे रोक कभी नहीं जमाएंगे। तो ये बात बहुत आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करेंगे, तो ये बात इनमें ज़्यादा देखी जाती है। उसी प्रकार इस राशि के अगर आर्द्रा नक्षत्र मतलब मिथुन राशि के आर्द्रा नक्षत्र में अगर शुक्र है तो आपके जो पतिदेव होंगे वो थोड़े से इनका जो जैसे मैंने कही कि वाणी जो होती है वो थोड़ी सी तीखी हो सकती है, लेकिन जीवन में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं, खुद के बलबूते पर आगे बढ़ने की चाह इनमें देखी जाती है।
यहाँ पर एक बात है कि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं बाय हुक्स और क्रुक्स आगे बढ़ने की इनकी मनीषा ज़्यादा देखी जाती है। मतलब किसी भी प्रकार से सफल होना यह बात इनमें देखी जाती है। तो कभी-कभी थोड़ा सा आउट ऑफ the way जाके भी काम इस नक्षत्र के जो व्यक्ति होते हैं या फिर इस नक्षत्र में अगर शुक्र है तो आपके जो पति देव हैं तो वो उस प्रकार से कर सकते हैं। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात जो मैंने शुरुआत में बात कही कि इनमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कम होता है, लेकिन इस नक्षत्र में अगर शुक्र है तो आपके जो पति देव हैं उनमें कॉन्फिडेंस वैसे देखा जाए तो अच्छा देखा जा सकता है। और इनकी जो बुद्धिमत्ता होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। इनके इंटेलेक्चुअल लेवल, इनकी ग्रास्पिंग पावर, आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति बहुत ही अच्छी देखी जाती है। उसी प्रकार अगर मिथुन राशि के पुनर्वसु नक्षत्र में अगर शुक्र है तो उस स्त्री के जो पति होंगे वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल होंगे, बहुत ज़्यादा एडजस्ट करने वाले होंगे। प्रेम करना कोई इनसे ही सीखे, तो ये बात इनमें, और पति पत्नी में प्रेम भी काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है, तो ये बात इनमें बहुत ही अच्छी देखी जाती है। पति के साथ इनके ज़्यादा प्रॉब्लम्स, कॉम्प्लिकेशंस या फिर किसी भी प्रकार के बड़े इश्यूज़ इनमें नहीं देखे जाते। हालांकि इनमें एक बात है कि जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो थोड़ा कम देखा जाता है। जॉब अगर इस, अगर इस ये जो व्यक्ति होते हैं वो जॉब काफ़ी अच्छे तरीके से करते हैं, जॉब में काफ़ी अच्छे आगे जाते हैं और इनकी जो इमेज होती है, इनकी जो प्रतिमा होती है समाज में वो काफ़ी अच्छी देखी जाती है। हमेशा नीट एंड क्लीन रहते हैं, इनका रहन सहन भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। उसी प्रकार एडजस्टिव नेचर इनमें देखा जाता है। और एक बात है, किसी भी बातों को लेकर पूरी तरह से ये सक्षम नहीं देखे जाते, एडजस्ट करने वाला नेचर देखा जाता है। अब ये जो नेचर है वो नेचर आर्द्रा नक्षत्र में देखा नहीं जाता। तो यही बात होती है कि राशि तो दोनों की एक ही होती है, लेकिन नक्षत्र अलग होने के कारण इनका जो नेचर होता है इनमें थोड़ा सा अलग सापन देखा जाता है। सोबर होते हैं, इनके फैशन भी सोबर देखी जाती है, बहुत ज़्यादा भड़कीली वगैरह नहीं होते हैं। और इनको हमेशा इनकी जो पत्नी होती है, मतलब अगर आपकी कुंडली में इस प्रकार के योग है तो आपको इनको हमेशा पुश करना होगा, मतलब थोड़ा सा मॉरली इनको सपोर्ट करना होगा, ये बात इनको ज़्यादा भाती है। तो दोस्तों ये था अगर स्त्री के कुंडली में मिथुन राशि में यदि शुक्र है तो इनके जो पति होंगे उनका व्यक्तित्व किस प्रकार का होगा, उसके संदर्भ में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।